नमस्कार साथियों, और आज की वीडियो में हम जानेंगे भारत की एक अत्याधुनिक मिसाइल जिसका नाम है Dhruvastra. और इस मिसाइल के द्वारा भारत कहीं ना कहीं चाइना को बैकफुट पर ले आया है और इसी मिसाइल के कारण चाइना ने अभी भी अपने जो चालीस हज़ार सैनिक हैं वो बॉर्डर पर तैनात किए हुए हैं। तो आइए जानते हैं इस मिसाइल के बारे में और इसकी खूबियों के बारे में। तो जो सबसे पहले इसमें मैं बताना चाहूँगा कि जो ये मिसाइल है वो पूर्वी लद्दाख के चीन के साथ जो सीमा विवाद अभी वर्तमान में चल रहा है, उस बीच ही DRDO जो भारत का रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन है, उसने हेलीकॉप्टर से लॉन्च की जाने वाली टैंक रोधी गाइडेड मिसाइल Helina का परीक्षण सफलतापूर्वक किया है। और ये मिसाइल सात किलोमीटर दूरी से दुश्मन के टैंकों को ध्वस्त कर सकती है। इसकी जो खासियत है, जो इसकी खूबियाँ हैं, उसके बारे में भी अभी हम जानेंगे। तो इस जो ये मिसाइल है इसको तीसरी पीढ़ी की टैंक रोधी मिसाइल कहा जाता है। टैंक आप जानते हैं एक अस्त्र को प्रक्षेपण करने वाला माध्यम होता है और काफ़ी मजबूत वे टैंक होते हैं, तो उनको यह मिसाइल समाप्त करने में या ध्वस्त करने में सक्षम है। तो इसके अतिरिक्त जो इस मिसाइल की खूबियां हैं और इस मिसाइल के क्या-क्या लक्षण हैं उस पर हम अगर बात करें तो इस मिसाइल के संबंध में अभी कुछ दिन पूर्व ही पूर्व ही में ही उड़ीसा में जो उसका I T R है यानी कि इंटरिम टेस्ट रेंज है, वहाँ इसका परीक्षण परीक्षण किया है Dhruvastra missile का। और जो ये मिसाइल है यह ज़मीन से और आकाश से दोनों ही स्थानों से दुश्मन के टैंकों पर वार कर सकती है। जो इसका आकाश से वार करने वाला लॉन्च सिस्टम है उसको Helina कहा गया है। Helina का अर्थ होता है जो हेली यानी कि हेलीकॉप्टर और ना जो इसका ना इसके पहले इसका नाम था इस मिसाइल का, तो उसको ध्यान में रखते हुए इसका नाम Helina दिया गया है, ताकि क्योंकि यह हेलीकॉप्टर से दुश्मन के टैंकों पर वार करती है, इसलिए इसके जो लॉन्चिंग सिस्टम है उसको Helina नाम दिया गया है। कि जो आर्मी की वेबसाइट है उसके अनुसार जो इस मिसाइल की खूबियाँ बताई गई है वो खूबियाँ निम्न हैं। पहली इस मिसाइल की जो खूबी है वो है कि यह थर्ड जनरेशन की मिसाइल है और इसका नाम, इसको फायर एंड फॉरगेट मिसाइल भी कहते हैं, क्योंकि एक बार इससे आपको फायर करना है और उसके बाद भूल जाना है, क्योंकि यह मिसाइल स्वतः ही अपने टारगेट को ढूंढ लेती है और उसके बाद उसे ध्वस्त कर देती है।
इसके अलावा जो इसकी खूबी है वह यह है कि यह ज़मीन से और आकाश से दोनों ही स्थानों से वार कर सकती है। ज़मीन से वार करने की जो इसकी दूरी की है वह चार किलोमीटर दूर से वार कर सकती है और आकाश से यह सात किलोमीटर दूर से भी वार कर सकती है। इसके अतिरिक्त जो इसकी तीसरी खूबी है वह यह है कि इस मिसाइल के माध्यम से जो बैटल टैंक हैं उनको पूर्णतः ध्वस्त किया जा सकता है। ये इसकी तीसरी खूबी है। इसके अतिरिक्त जो इसकी चौथी खूबी है वो यह है कि इस मिसाइल को हेलीकॉप्टर से लॉन्च किया जाता है, तो इसे जो इसका लॉन्चिंग सिस्टम है उसे Helina कहा जाता है। जैसा मैंने पूर्व में भी जिस हेलीकॉप्टर से इसे लॉन्च किया जाता है, यानी कि जहाँ से इस पर फायर किया जाता है, तो उसका नाम जो है वो है ध्रुव एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर। तो इसका नाम एग्जाम की दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण बनता है। लेटेस्ट जीके जो क्वेश्चंस हो सकते हैं वहाँ पूछा जा सकता है, तो इसलिए भी इसे आप ध्यान में रखें। और इसके अलावा जो इसकी अन्य खूबी है टॉप अटैक कैपेबिलिटी, यानी कि ये ऊपर से भी वार कर सकती है दुश्मन के टैंकों में। इसके अतिरिक्त जो इसका लेंथ है वो है 1.85 मीटर और डायमीटर ऑफ 0.20 मीटर, और जो इसका वेट है वो है 43 के जी, यानी कि 43 के जी इस मिसाइल का वेट है। इसके अतिरिक्त जो ये मिसाइल है 230 मीटर यानी कि 230 मीटर्स पर सेकंड की स्पीड से ये दुश्मन के जो टैंक होते हैं उस पर वार करती है। इतनी खूबियों के साथ ये मिसाइल है, तो इसलिए ये जीके के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकता है। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण रहा होगा। इससे आपके जो ध्रुव मिसाइल के संदर्भ में, Dhruvastra के संबंध में जो आपकी जानकारी है वो काफ़ी पुख्ता हुई होगी। इससे संबंधित अगर आप कुछ क्वेरी करना चाहते हैं तो कमेंट के माध्यम से अवश्य करें। आप लोगों ने मुझे सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।